खाने में स्वादानुसार नमक के साथ हम प्लास्टिक भी डाल रहे हैं। एक अध्यन से पता चलता है कि भारतिये समुद्री नमक में माइक्रो प्लास्टिक मौजूद हैं। 5 mm से छोटे प्लास्टिक के करन माइक्रो प्लास्टिक कहलाते हैं। जब प्लास्टिक अल्ट्रा वाइलेट किरणों की संपर्क में आता है तब यह छोटे टुकडों में तूट कर माइक्रो प्लास्टिक बन जाता है। रोधकरताओं ने केरल, महरास्ट्र और गुजरात के तटों से नमक के आठ नमूनों का अध्यन किया है। उन्हें प्रतेक किलोग्राम नमक में माइक्रो प्लास्टिक के 56 से 103 कन मिले। इन कनों में पॉली इथाइलीन, टेरेफ्टलेट पाया गया जो पैकेजिंग सामगरी और बोदलों मूबियों किया जाता है। इस तरह समुदरी नमक उनकई स्रोतों में से एक है जिनके माध्यम से हम माइक्रो प्लास्टिक्स खार हैं। अब तक हमारे पानी, फल सब्जियों और हवा में माइक्रो प्लास्टिक मिल चुका है। मानव स्वास्त पर माइक्रो प्लास्टिक्स का प्रभाव जानने के लिए शोध करता और अधिकाध्यन की जरूरत पताते हैं